कोरोना प्रोटोकॉल का उल्लंघन करने की मिली शिकायत पर कार्यवाही करते हुए मंगलवार को राजस्व और पुलिस विभाग की टीम ने लॉर्डगंज थाने के अंतर्गत खजांची चौक में चिंटू डोसा एवं ठाकुर चाट भंडार को सील कर दिया है। नायब तहसीलदार आधारताल संदीप जायसवाल के अनुसार इन दुकानों पर बिना मास्क के एवं कोरोना गाइडलाइन का पालन न करते हुए ग्राहकों को बिठाकर खिलाया जा रहा था। कलेक्टर ने कोविड की वर्तमान प्रवृत्ति को देखते हुए स्वयं के तथा लोगों की सुरक्षा के लिए सभी व्यक्तियों को मास्क लगाना अनिवार्य कर दिया है। इसके लिए एक व्यापक अभियान भी चलाया जा रहा है। गरीब तबके के लोगों को निःशुल्क मास्क दिया जा रहा है, वहीं सक्षम लोगों पर जुर्माना किया जा रहा है। मास्क नहीं लगाने वालों के लिए खुली जेल की व्यवस्था भी की गई है। दुकानदारों से आग्रह किया गया है कि वे स्वयं मास्क लगाएँ और बिना मास्क लगाए किसी भी व्यक्ति को सामान न दें। इसी प्रकार मास्क नहीं तो बात नहीं अभियान चलाया जा रहा है। साथ ही मास्क को लेकर निरीक्षण भी किया जा सकता है। मध्य प्रदेश के जबलपुर में कोरोना संक्रमण धीरे धीरे पूरे शहर को अपनी गिरफ्त में लेता जा रहा है। कलेक्टर कर्मवीर शर्मा के बाद अब नगर निगम आयुक्त संदीप जी आर भी कोरोना संक्रमित हो गए हैं। निगम आयुक्त संदीप जी आर ने हाल ही में वैक्सीन का दूसरा डोज लगवाया था। बताया गया है कि कोरोना संक्रमित होने के बाद नगर निगम आयुक्त संदीप जी आर ने अपील करते हुए कहा कि जो भी लोग उनके संपर्क में आए हैं, वे स्वयं अपनी जाँच करा लें। डॉक्टरों की सलाह पर वे होम आइसोलेट हो गए हैं। वे पूरी तरह से स्वस्थ हैं, अपने निवास पर स्वास्थ्य लाभ ले रहे हैं। गौरतलब है कि निगम आयुक्त संदीप जी आर ने 22 मार्च को ही एल्गिन अस्पताल में कोरोना का दूसरा डोज लगवाया था। जगतगुरु सुखानंद द्वाराचार्य स्वामी राघव देवाचार्य जी महाराज ने आज मां नर्मदा के पावन तट तिलवाराघाट में लोगों को कोरोना के संक्रमण से सुरक्षा के लिए मास्क पहनने की समझाइश दी। इसी मौके पर उन्होंने खुद अपने हाथों से कई लोगों को मास्क पहनाया और कोरोना की महामारी से बचाव का सबसे महत्वपूर्ण उपाय बताया। कोरोना प्रोटोकॉल का उल्लंघन करने पर शासकीय माध्यमिक शाला हाथीताल गोरखपुर अस्थायी जेल में मंगलवार को पाँच व्यक्तियों को रखा गया। बिना मास्क लगाए घूम रहे व्यक्तियों पर कार्यवाही नायब तहसीलदार गोरखपुर राजेंद्र शुक्ला ने की। कोरोना प्रोटोकॉल का उल्लंघन जाने पर मंगलवार की शाम सीओडी चौराहा स्थित चाइनीज रेस्टोरेंट को सील कर दिया गया है। कार्यवाही तहसीलदार रांझी श्याम नंदन चंदेले की अगुवाई में की गई। तहसीलदार रांझी के मुताबिक कार्यवाही के दौरान रेस्टोरेंट में फिजिकल डिस्टेंसिंग का उल्लंघन पाया गया तथा प्रतिबंधन के बावजूद यहां ग्राहकों को बिठाकर नूडल्स आदि परोसे जा रहे थे।
जबलपुर रोको टोको अभियान के तहत तहसीलदार रांझी श्यामनंदन चंदेले के नेतृत्व में की गई कार्यवाही में मंगलवार को कोरोना प्रोटोकॉल का उल्लंघन करने पर सात व्यक्तियों को सामुदायिक भवन गोकलपुर को की अस्थायी जेल में भेजा गया तथा रांझी स्थित एक दुकान किरण स्टेशनरी को सील किया गया। आधारताल क्षेत्र में कोरोना प्रोटोकॉल का उल्लंघन करने पर 23 व्यक्तियों को आज शासकीय प्राथमिक बालक शाला आधारताल स्थित अस्थायी जेल भेजा गया। नायब तहसीलदार आधारताल संदीप जायसवाल के अनुसार अस्थायी जेल भेजे गए। ये लोग बिना मास्क लगाए सार्वजनिक स्थानों पर घूम रहे थे। कलेक्टर ने मंगलवार 6 अप्रैल की ब्रीफिंग में अपडेट देते हुए कोरोना वायरस के संक्रमण से बचने, मास्क लगाने एवं फिजिकल डिस्टेंसिंग जैसे नियमों की पालन सख्ती से करने की अपील की है। श्री शर्मा ने बताया कि जो व्यक्ति कोरोना के बेसिक नियमों का पालन नहीं कर रहे हैं, उनके विरुद्ध प्रशासन द्वारा लगातार कार्यवाही भी की जा रही है। जुर्माना के साथ साथ ऐसे लोगों को अब अस्थायी जेल भेजा जा रहा है। इसके लिए शहर में छह स्थानों पर अस्थायी कारावास बनाए गए हैं। कलेक्टर ने कोरोना मरीजों के उपचार की व्यवस्थाओं की जानकारी भी दी है। उन्होंने कहा कि जो व्यक्ति कोरोना पॉजिटिव आ रहे हैं, उनके उपचार के लिए शहर के शासकीय एवं निजी अस्पतालों में पर्याप्त संख्या में ऑक्सीजन, आईसीयू बेड उपलब्ध है। इन अस्पतालों में इन बिस्तरों की संख्या बढ़ाने के लगातार प्रयास भी किए जा रहे हैं। श्री शर्मा ने कोरोना से मिलते जुलते लक्षण दिखाई देने पर तुरंत नजदीकी फीवर क्लिनिक पर जाकर अपने स्वास्थ्य की जाँच करने का अनुरोध भी किया है। उन्होंने बताया कि जेल के शहरी और ग्रामीण क्षेत्र में स्थित सभी फीवर क्लिनिक्स में स्वास्थ्य परीक्षण और कोविड टेस्ट की सुविधा निःशुल्क उपलब्ध है। श्री शर्मा ने कोविड की चेन को तोड़ने के लिए मास्क लगाने, फिजिकल डिस्टेंसिंग को अपनाने और बुजुर्गों और बच्चों की सुरक्षा पर ज्यादा ध्यान देने, अनावश्यक घर से बाहर न निकलने और हाथों को बार बार साबुन से धोने अथवा सैनिटाइज करने के साथ साथ अर्ली आइडेंटिफिकेशन और अर्ली ट्रीटमेंट के सिद्धांत को अपनाने पर भी जोर दिया है। कलेक्टर ने कोरोना वैक्सीनेशन अभियान का विशेष उल्लेख करते हुए बताया कि जिले के शहरी और ग्रामीण क्षेत्र में कोरोना के टीके लगाने 200 केंद्र बनाए गए हैं। उन्होंने कोरोना से सुरक्षा के लिए 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों से अनिवार्य रूप से वैक्सीन लगवाने का आग्रह भी किया है। कोरोना वायरस के संक्रमण की रोकथाम के उपायों के प्रति जन जागरूकता पैदा करने के लिए चलाए जा रहे रोको टोको अभियान में पाटन के व्यापारी भी स्थानीय प्रशासन के सहयोग के लिए आगे आ रहे हैं। पाटन के मुख्य बाजार में आज व्यापारियों द्वारा प्रशासन की अपील पर ग्राहकों को मास्क लगाने के लिए प्रेरित करने, अपनी दुकानों पर मास्क नहीं तो सामान नहीं के पोस्टर लगाए गए। नायब तहसीलदार पाटन सुरभि जैन के अनुसार कोरोना के संक्रमण की रोकथाम हेतु जन जागरूकता पैदा करने के साथ साथ मास्क लगाने और फिजिकल डिस्टेंसिंग के नियम का उल्लंघन करने पर कार्यवाही भी की जा रही है तथा मंगलवार को सात व्यक्तियों से सात सौ रुपये का जुर्माना वसूल किया गया है।